नमस्कार, मैं अंशुमन शर्मा स्वागत करता हूं आपका रॉयल इंस्टीट्यूट उदयपुर के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। BHU के प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व कर रहे थे हम लोग, जिसमें 2019 और 2018 का हमने लाइव क्लास में देखा। अब हम देखेंगे आज से 2017 का पेपर। चलिए आगे चलते हैं। पहला प्रश्न है आज का, इटावा अग्रणी परियोजना किस वर्ष शुरू हुई है ना। इंग्लिश में यही क्वेश्चन है, Etawah pilot project was started in the year. तो इसको हमको याद रखना है 1948 यानी कि 1948 में अल्बर्ट मेयर, है ना, अल्बर्ट मेयर ने ये योजना शुरू की थी। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, समन्वित ग्रामीण विकास योजना IRDP, integrated rural development project. तो ये स्टार्ट हुआ था 1978 में आपका जो है IRDP यानी कि इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए तो आपको उसका इंग्लिश वर्जन जरूर देखना है। ICAR IIPR है ना, Indian Institute of Pulse Research, और ये है कानपुर में। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है as per point of view of BHU, क्योंकि उसका फेवरेट है। यूपी के जितने भी रिसर्च स्टेशन हैं वो ज़्यादा पूछे जाते हैं इंडिया के बाकी रिसर्च स्टेशन के कंपैरिजन में। दूसरा इंटरनेशनल रिसर्च स्टेशन वो खास करके पूछता है, है ना। आपको ध्यान रखना BHU के लिए यूपी के रिसर्च स्टेशन, है ना। जयपुर में आपका क्या है, NIAM, National Institute of Agriculture Marketing, है ना। नागपुर में क्या है आपका, तो NBSS and LUP, National Bureau of Soil Survey and Land Use Planning. तो ये कहाँ पे है आपका, तो ये आपका नागपुर में है ना। इसके साथ ही साथ आपका एगमार्क की लेबोरेटरी भी वहीं पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य रबी मौसम में भी धान की खेती कर लेता है, है ना। Which of the following state cultivate the rice in rabi season. अब आपको ध्यान रखना है कि धान जो है एक खरीफ की फसल है, पर सामने वाले ने प्रश्न पूछा है कि रबी के सीजन में कौन सा राज्य धान की खेती कर लेता है। तो आपको एक बात याद रखना है, rice is a crop of hot and humid, hot and humid climate. धान की खेती के लिए गर्म एवं नम जलवायु की आवश्यकता पड़ती है, है ना। सीधे सीधे कहें तो टेम्परेचर अगर 25 डिग्री या इससे ज़्यादा रहेगा तो अच्छे से आप पैडी कल्टीवेशन कर सकते हैं। पर रबी यानी कि ठंड का मौसम, शरद ऋतु, विंटर सीजन, तो हम देखते हैं एक एक करके। उड़ीसा में ठंड के समय में तापमान नीचे ज़्यादा नहीं जाता। क्यों नहीं जाता? क्योंकि ये समुद्र सतह है ना, समुद्र के किनारे के पास में, इसलिए इसका उत्तर हो जाएगा उड़ीसा। पंजाब की बात करें तो बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, है ना, धान की खेती रबी में नहीं की जा सकती। एमपी में भी अच्छी खासी ठंड पड़ती है, यूपी में भी ठंड पड़ती है। तो ज़्यादा ठंडी के कारण इन तीनों राज्यों में, है ना, धान की फसल को रबी में उगाने में परेशानी आती है। ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है, रबी को अंडरलाइन करके रखना है, इसका ध्यान रखना है उड़ीसा, है ना। कोई भी आपका साउथ इंडियन ऐसा राज्य आ जाए जो समुद्र सतह के पास में या समुद्र के किनारे के पास में हो, वो इसका उत्तर हो सकता है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, किस फसल में पर परागण, है ना, तो धान में स्वपरागण, गेहूं में भी स्वपरागण, मटर में भी स्वपरागण, केवल मक्का ऐसा पौधा है जिसमें पर परागण होता है, है ना। पर ये पर परागण से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है पता है आपको? Maize is a monoecious plant. Monoecious का क्या मतलब होगा कि मक्का का जो आपका पौधा है, है ना, इसको सीधा बना लेते हैं क्योंकि मक्का का पौधा तो सीधा ही रहता है। तो मक्का का जो पौधा है आपका, उसके ऊपर नर पुष्पक्रम, है ना, मक्का के ऊपर आपने देखा होगा ना, वो जो मंजरी आती है, टेसल बोलते हैं इसको, है ना, पल्लर, और एक मादा पुष्पक्रम जिसको हम भुट्टा बोलते हैं, दोनों उपस्थित होते हैं एक ही पौधे पर, नर एवं मादा, है ना, नर एवं मादा पुष्पक्रम, परंतु अलग अलग लोकेशंस पे, अलग अलग स्थानों पर। तो इस स्थिति को कहा जाता है उभय लिंगाश्रय। हिंदी में क्या कहा जाता है? उभय लिंगाश्रय। अंग्रेजी में कहा जाता है मोनोशियस नेचर, है ना। तो when male and female both flower are present at the same plant but on different location, जब नर एवं मादा पुष्पक्रम एक ही पौधे पर परंतु अलग अलग स्थानों पर स्थित हो, तब इसको हम कहेंगे मोनोशियस नेचर या उभयलिंगाश्रय। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी फसल एम्फीडिप्लॉइड है ना, तो इसका उत्तर आएगा आपका गेहूं। गेहूं एक एम्फीडिप्लॉइड फसल है। आगे चलते हैं, केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय इम्फाल मणिपुर के कुलपति कौन है ना? The vice chancellor of the Central Agriculture University Imphal. तो ये प्रश्न जो है वो आपका BHU 2017 में पूछा हुआ था, मतलब BHU 2017 जब एग्जाम हुई थी तब इसके जो वाइस चांसलर थे वो थे डॉक्टर MP Singh, पर अभी है प्रोफेसर परमजीत सिंह। आपको ध्यान रखना है अभी कौन है वर्तमान में? प्रोफेसर परमजीत सिंह। तो पहले कौन थे? डॉक्टर MP Singh, और वर्तमान में कौन है? प्रोफेसर परमजीत सिंह। आगे चलते हैं। भारत में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक किस वर्ष स्थापित की गई? तो इसका सही उत्तर है 1975, यानी कि 1975, है ना। Regional rural bank RRB, shortcut में क्या कहते हैं इसको? RRB, regional rural bank या क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। अब ये क्या होता है तो मैं आपको शॉर्टकट में थोड़ा सा बता देता हूँ। बैंक्स जो आपकी होती है वो मेनली 3 टाइप्स की होती है। एक होती है कमर्शियल बैंक, दूसरी होती है आपकी कोऑपरेटिव बैंक्स, और तीसरी होती है आपकी रीजनल रूरल बैंक। हिंदी में अगर बात करें तो व्यावसायिक बैंक, ऐसी बैंक्स जिनका मुख्य व्यवसाय ही बैंकिंग है। बैंकिंग का मतलब क्या? लोगों से पैसा लेना, उनको ब्याज देना, उस पैसे को सही जगह इन्वेस्ट करना, यानी कि लोगों को लोन देना या म्यूचुअल फंड्स में या और दूसरी स्कीम्स में इन्वेस्ट करते हैं, पैसा कमाते हैं, इनको हम कहेंगे कमर्शियल बैंक, है ना, जिनका सिर्फ और सिर्फ काम क्या है? बैंकिंग करना। दूसरी होती है कोऑपरेटिव बैंक्स, है ना। तो कोऑपरेटिव बैंक का मतलब है कि कुछ व्यक्तियों का समूह या कोऑपरेटिव सोसाइटी, अगर वो मिलकर के किसी बैंक की स्थापना करते हैं तो ये कहलाता है कोऑपरेटिव बैंक। और इनका मुख्य उद्देश्य क्या होता है? अपनी सोसाइटी के, अपने समिति के सदस्यों को लाभ प्राप्त कराना या सस्ती दर पर या कम ब्याज पर उनको ऋण उपलब्ध कराना। तीसरी होती है आपकी RRB। RRB का मतलब है कि जब भी कोई बैंक होती है तो वो या तो राष्ट्रीय स्तर पर होती है, है ना, या तो अंतरराष्ट्रीय स्तर पर होती है। पर फिर भी हम देखते हैं कि जो राष्ट्रीय स्तर की बैंक है या अंतर्राष्ट्रीय स्तर की बैंक है वो केवल उन जगह पर अपनी शाखाएं, अपनी ब्रांचेस खोलने के लिए तैयार रहती है जहां बैंकिंग में ज़्यादा लाभ। तो इसका मतलब कि जो दूरस्थ ग्रामीण अंचल या रिमोट एरियाज है हमारे, वहाँ पे कोई भी बैंकिंग करने के लिए तैयार नहीं, तो गरीबों को ऋण तो फिर भी नहीं मिल पाएगा। तो सुदूर अंचलों में, है ना, एक या दो जिले में विकास करने के लिए सरकार ने फिर क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना की, है ना। तो सबसे बड़ी विशेषता क्या है इनकी कि ये किसी क्षेत्र विशेष के लिए खोली जाती है, है ना, छोटे से क्षेत्र के लिए। तो एक या दो जिले में कार्यरत रहती है और इनका मुख्य उद्देश्य है कि जो गांव के गरीब तबके के किसान हैं, जो आदिवासी हैं, उनको ऋण उपलब्ध कराना। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी फसल हल्की मिट्टी हेतु उपयुक्त है? अब हल्की मिट्टी का मतलब हम बलुई मिट्टी या बलुई दोमट से समझ सकते हैं। तो मूंगफली चूंकि ज़मीन के नीचे लगती है, है ना, वहाँ वृद्धि करना रहती है उस फली को, तो इसीलिए मूंगफली के लिए उपयुक्त है। हालांकि मक्का के लिए भी हल्की भूमि या बलुई दोमट अच्छी जल निकास वाली भूमि चाहिए। इसके अलावा गेहूं के लिए दोमट मिट्टी और चावल के लिए आप कह सकते हैं क्ले सॉइल, है ना, या भारी मृदा या लेटराइट सॉइल। तो भारी मृदा, क्ले सॉइल या लेटराइट सॉइल जो है वो चावल की खेती। तो इसका आंसर आ जाएगा हमारा मूंगफली या ग्राउंडनट। निम्नलिखित में से कौन सी फसल भारत में दलहनी फसल नहीं है? Which of the following crops is not a pulse crop in India? तो हम देखते हैं चना दलहनी फसल है, राजमा दलहनी फसल है, मटर दलहनी फसल है, पर सोयाबीन को भारत में तिलहनी फसल के रूप में उगाया जाता है, है ना। मुख्य रूप से सोयाबीन को तेल के रूप में उगाया जाता है, इसीलिए सोयाबीन जो है वो एक दलहनी फसल नहीं है। The main source, या हम कहें कि the main objective behind the growing of pulse crops in India is to obtain protein. तो ऐसी फसल जिनको मुख्य रूप से प्रोटीन प्राप्ति के लिए उगाया जाता है, है ना, खाद्य प्रोटीन, उनको हम कहेंगे दलहनी फसल या पल्स क्रॉप। पर भारत में सोयाबीन को तेल प्राप्ति के लिए उगाया जाता है, है ना। तो ये इसका आंसर आ जाएगा यहाँ पे। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सबसे अधिक धान का उत्पादन करता है? और आप सब लोगों को पता है कि पश्चिम बंगाल जो है वो सर्वाधिक धान का उत्पादन करता है। पर कभी कभी वो इस प्रश्न में थोड़ा सा परिवर्तन करके लिख देता है कि निम्न में से कौन सा राज्य, है ना, संकर धान या अंग्रेजी में कहे तो हाइब्रिड राइस के उत्पादन में प्रथम स्थान पर है। तो इसका उत्तर आ जाएगा हमारा पंजाब। तो धान के उत्पादन में पश्चिम बंगाल और संकर धान के उत्पादन में। धान में खेरा रोग किस कारण से होता है? तो कृषि के इतिहास का, हम कहें एग्रीकल्चर की हिस्ट्री का सबसे फेमस क्वेश्चन है, है ना। धान की कमी से, सॉरी जिंक की कमी से धान में खेरा रोग हो जाता है। खेरा रोग की खोज किसने की? प्रोफेसर YL नेने, YL ने। इन्होंने 1966 में हरित क्रांति के दौरान धान में जिंक की कमी को देखा, है ना। इसमें पौधे का कलर जो है वो ब्रॉन्ज कलर का है ना, ब्रॉन्जी या हम कहें कि तांबे जैसा हल्का हल्का भूरा रंग हो जाता है, तो इसको उन्होंने कहा ब्रॉन्जिंग या खेरा रोग। आगे चलते हैं। सरसों में पूर्ण अंगमारी या अल्टरनेरिया ब्लाइट हो जाती है। अब देखो इस प्रश्न में ही उसने उत्तर दे दिया। अल्टरनेरिया क्या है? तो अल्टरनेरिया एक फंगस का जीनस है जिसमें बहुत सारी फंगस आती है आपकी। अल्टरनेरिया हम कहें सोलेनाई, तो ये आलू की अगेती अंगमारी के लिए जिम्मेदारी है। सरसों में पूर्ण अंगमारी अल्टरनेरिया, तो जहाँ भी अल्टरनेरिया दिखे वो सब फफूंद से होगी, है ना। तो आपको नाम याद रखना है। जैसे जेंथोमोनास एक जीवाणु है, वो जेंथोमोनास बहुत सारी अलग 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 फसलों में अलग अलग बीमारियां या अलग अलग रोगों का संचरण करता है। तो इसीलिए जहां भी हमको जेंथोमोनास दिखाई दे वो बैक्टीरिया से या जीवाणु से होने वाली बीमारी। पर अल्टरनेरिया क्या है, एक यहाँ पे आंसर ऊपर नीचे हो गया ना बेटा, तो ये फंजाई। अंग्रेजी का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो इंग्लिश में इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका फंजाई, हिंदी में आंसर हो जाएगा फफूंद। चलो आगे चलते हैं। सुनहरा चावल या गोल्डन राइस किस लिए जाना जाता है? तो हम सब जानते हैं कि चावल को, है ना, फोर्टिफाइड किया गया, यानी कि उसमें विटामिन ए की मात्रा को बढ़ाने के लिए उसको गोल्डन राइस बनाया गया। तो विटामिन ए की अधिकता के लिए सुनहरे चावल को जाना जाता है। आगे चलते हैं। यदि धान के पौधे में एक मछली का जीन डाल दिया जाए, है ना, तो यहाँ पे जेनेटिक इंजीनियरिंग की बात कर रहे हैं लोग, तो वह धान का पौधा कहलाएगा। If a gene from fish introduced into the rice then this rice plant will be known as, तो ये कहलाएगा आपका ट्रांसजेनिक पौधा, है ना। ऐसा पौधा जिसमें किसी और जीव का जीन डाला गया उसको हम कहते हैं ट्रांसजेनिक पौधा। उसको और क्या कह सकते हैं हम? उसको हम कह सकते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप, GMC, है ना, आनुवांशिक रूप से परिवर्तित फसल। आगे चलते हैं। कौन सी फसल ब्रेसिका जंसिया के अंतर्गत आती है, है ना? तो इसमें आएगी आपकी राई। राई का वानस्पतिक नाम है आपका ब्रेसिका जुनिशिया या ब्रेसिका जंसिया। और आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन भारतीय वैज्ञानिक अंतरराष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान फिलीपींस के महानिदेशक थे? तो डॉक्टर MS Swaminathan सन 2006 से सन 2012 तक, यानी कि 6 वर्ष तक इस अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, है ना, IRRI, Manila Philippines. ये कहाँ पे है? मनीला जो किसकी राजधानी है? फिलीपींस की। और आगे चलते हैं, उत्परिवर्तन प्राय कैसा होता है? तो सबसे पहले उत्परिवर्तन या म्यूटेशन की बात करें। A sudden change in the genetic structure of any organism is known as mutation, है ना। किन्हीं जीवों की आनुवांशिक रचना में अचानक हुए परिवर्तन को म्यूटेशन कहते हैं और ये मुख्य रूप से अप्रभावी एवं हानिकारक होते हैं। केवल 5 लाख में से एक म्यूटेशन जो है वो प्राकृतिक रूप से लाभदायक हो सकता है, बाकी 99.99% हम कह सकते हैं कि ये जो है नुकसानदेह होते हैं और इनके लक्षण प्रकट नहीं। कौन संकर धान का जनक माना जाता है? तो 1970 में professor Yuan Long Ping China में, है ना। तो संकर धान कहाँ से आया विश्व में? चीन से। किसने विकसित किया? प्रोफेसर युआन लॉन्ग पिंग ने। और कब आया? 1970 में। चलो और आगे चलते हैं। भारत में, है ना, 1989 संकर धान अनुसंधान परियोजना, hybrid rice research project start किया ICAR ने। और अंतिम रूप से 1994 में प्रोफेसर EA Siddiqui, है ना, तो प्रोफेसर EA Siddiqui ने आपका 1994 में भारत में प्रथम संकर धान बनाया। तो आपको ध्यान रखना है कि भारत में संकर धान कब बना? 1994। और आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन जैविक खाद के रूप में प्रयुक्त होता है? Which of the following is used as biofertilizer. तो देखो, राइजोबियम कल्चर का भी use as a biofertiliser होता है, एजोला का भी एज ए बायोफर्टिलाइजर होता है, ट्राइकोडर्मा तो फंजीसाइड है। तो इन्होंने इसको क्या किया, जैविक खाद, यानी कि इसको बायोफर्टिलाइजर ना मानते हुए बायो मैन्योर, या और अच्छे से देखें तो ऑर्गेनिक मैन्योर माना है, है ना। तो जो एजोला होती है वो नाइट्रोजन फिक्सेशन तो करती करती है, पर वो इतना ज़्यादा बायोमास प्रोड्यूस करती है कि जब उसका डिकम्पोजिशन होता है, है ना, जब उस पदार्थ का विच्छेदन होता है तो पौधे को कार्बनिक पदार्थ भी मिलते हैं। तो ये पूछना चाहता है कि कौन सी कार्बनिक खाद है, तो इस हिसाब से इन्होंने इसका उत्तर क्या दिया है, एजोला, है ना। इसका ऑब्जेक्शन भी ले सकते हैं हम लोग, इसका उत्तर चेंज भी करवा सकते हैं, क्वेश्चन रिजेक्ट भी करवा सकते हैं, पर अगर फिर से रिपीट हो तो क्या लगा के आना आपको, एजोला। आगे चलते हैं, PGPR किससे तात्पर्य रखता है? PGPR is concern with, है ना, प्लांट ग्रोथ प्रमोटर राइजोबैक्टीरिया, है ना। तो ये पौधों में लाभदायक जीवाणु है, है ना, प्लांट ग्रोथ प्रमोटर राइजोबैक्टीरिया। तो इनके नाम में बैक्टीरिया है तो इसीलिए क्या है, जीवाणु है। दूसरा लाभदायक जीवाणु जो प्लांट की राइजोस्फीयर यानी कि जड़ क्षेत्रों में रहते हैं और विभिन्न हार्मोन्स एंजाइम का सिक्रेशन करते हैं, जो पौधों की वृद्धि के लिए लाभदायक माने जाते हैं। और आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन गेहूं के साथ अंतर फसल के या इंटरक्रॉप के रूप में लगाया जाता है, है ना। इंटरक्रॉप क्या होता है कि जब फसलों की कतारों के मध्य पड़े खाली स्थान का उपयोग करने के दृष्टिकोण से उसमें कोई एक फसल और लगा दी जाए, है ना। When a farmer want to utilize the space rest between the rows of the crop plants, he sow one another crop between the space of the rows, है ना। तो इसको हम कहेंगे इंटरक्रॉप और इसका उत्तर आएगा राई, है ना। हिंदी में सरसों, अंग्रेजी में मस्टर्ड, पर यहाँ पे सरसों चूंकि नहीं दिया हुआ है इसलिए क्या जाएगा राई। तो 9:1, है ना। गेहूं की कितनी लाइन बोना आपको? 9, सरसों की 1। और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अच्छे से याद कर लेना आपको, है ना। इसके अलावा भी बहुत सारे हैं, जैसे soybean plus maize 6 to 8:1, soybean के साथ मक्का लगा सकते है ना। Red gram plus setaria plus red gram 5:1, है ना। सेटारिया के साथ आप अरहर लगा सकते हैं 5:1 में। और आगे चलते हैं, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो सब जानते हैं ये नई दिल्ली में है ना। शुरू में इसको 1905-6 के आसपास पूसा समस्तीपुर बिहार में, है ना, वहाँ पे बसाया था। फिर 1932 में बाढ़ आ गई, ये बह के चले गया। फिर 1936 में इसको दिल्ली ट्रांसफ़र कर दिया। तो अभी कहाँ है ये? दिल्ली, पूसा रोड नई दिल्ली या पूसा कैंपस नई दिल्ली। आगे चलते हैं, टिड्डा किस ऑर्डर में आता है, है ना। Grasshopper belongs to the order, तो इनका ऑर्डर है आपका ऑर्थोप्टेरा। आइसोप्टेरा में दीमक आता है, लेपिडोप्टेरा में आपके कॉटन के जितने भी इंसेक्ट आते हैं, है ना। आगे चलिए, <clears throat> जैसे बॉलवर्म्स जो आती है ना आपकी, वो सब लेपिडोप्टेरा में आती है। श्री किसकी विधि है? अब पहली और आखिरी बात के ये श्री इस तरीके से नहीं लिखा जाना चाहिए था, क्योंकि ये है सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन, तो ये तो शॉर्ट फॉर्म है, इसको हिंदी में कैसे श्री लिखा जा सकता है? पर अब हम क्या कर सकते हैं, है ना, तो हमको अंग्रेजी देखना है। System of rice intensification Hindi में कहते हैं सघन धान प्रणाली। तो ये धान की खेती से यानी कि पैडी कल्टीवेशन से रिलेटेड है, तो इसका उत्तर क्या आ जाएगा आपका? धान की खेती।
आगे चलते हैं, माहो या एफिड लिप्रिफिस एरिसाइमी किसको नुकसान करता है? तो सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है सरसों, है ना, क्योंकि सरसों में फ्लेशी पार्ट ज़्यादा होते हैं, है ना, मांसल और मुलायम भाग होते हैं, तो सबसे ज़्यादा इसको सरसों का मोयला भी कहा जाता है। तो माहो या एफिड जो है वो सरसों का मुख्य कीट है जिसका वैज्ञानिक नाम है लिप्रिफिस एरिसाइमी। ट्रिटिकम एस्टिवम किसका वानस्पतिक नाम है? तो ये तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, गेहूं का, धान का ओराइजा सटाइवा, मक्का का जिया मेज, है ना, ये 7-8 तरह की होती है, ज्वार का सोरघम बाई कलर। वानस्पतिक नाम से जब भी प्रश्न आते हैं तो वो अगर घुमाने की कोशिश करें तो आपको ध्यान रखना है कि धान ओराइजा सटाइवा है ना, जितने भी ओराइजा है वो सब धान है। जैसे गेहूं ट्रिटिकम एस्टिवम है, परंतु Triticum durum, Triticum dicoccum, Triticum monococcum, Triticum dicocoides, Triticum bioticum, Triticum vulgare, Triticum aestivum, ये सारे गेहूं हैं। जहां ट्रिटिकम दिखा वहां गेहूं, मतलब अगर जीनस सेम हो तो फसल भी सेम हो सकती है। और आगे चलते हैं, आशीर्वाद किस फसल की किस्म है? तो ये तिल की किस्म है, है ना, परंतु ये सरसों वर्गीय में भी कहीं कहीं मैंने एक किस्म पढ़ी थी आशीर्वाद, पर ये जितनी पॉपुलर नहीं है जितनी तिल की है। और इसकी क्या क्या है? कालिका, सोमा, कनक, प्रभा, राजेश्वरी, है ना, रामा, ऐसी बहुत सारी किस्में जो तिल की वो फेमस हैं। एक बार उन पर नज़रें दौड़ा लेना आप। और आगे चलते हैं, अगला प्रश्न हमारा, कौन सी फसल हरी खाद के लिए प्रयोग की जाती है, है ना? तो हम जानते हैं सनई और ढेंचा जो है वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हरी खाद वाली आपकी फसलें हैं। तो इसका उत्तर आ जाएगा आपका ढेंचा, सेस्बेनिया एक्यूलेटा और सेस्बेनिया रोस्ट्रेटा, है ना। ढेंचे की दो प्रमुख हम कहें कि स्पीसीज है, जिसमें सेस्बेनिया रोस्ट्रेटा जो है उसके तने पर भी आपको गांठें दिखाई देती है ना। ये भी प्रश्न आ जाता है कि निम्न में से कौन से दलहनी पौधे में तने पर राइजोबियम गठाने दिखाई देती है, तो उसका उत्तर भी क्या आएगा? ढेंचा यानी कि सेस्बेनिया रोस्ट्रेटा। और आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सूक्ष्म तत्व सरसों में तेल की मात्रा बढ़ाने में उपयोगी है? तो हम सब जानते हैं कि सल्फर जो है वो तिलहनी फसलों में तेल की मात्रा को 4 से 9% तक बढ़ा देता है, है ना। तो सभी तिलहनी फसलों का जब भी प्रश्न आए, है ना, तो हमको हमेशा सल्फर लगा के रखना, और इसीलिए अमोनियम सल्फेट, है ना, खाद का प्रयोग हम ज़्यादा करते हैं। और आगे चलते हैं, गेहूं के दानों में प्रोटीन की मात्रा होती है, तो हम जानते हैं कि जो दलहनी फसलें होती है वो प्रोटीन का प्रमुख स्रोत होती है और उनमें जो है 20% या इससे भी ज़्यादा प्रोटीन होती है, है ना। अनाज वाली फसलें कार्बोहाइड्रेट का प्रमुख स्रोत होती है और उसमें 65% या इससे भी ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट होता है, 60% से ज़्यादा। परंतु जितनी भी दलहनी फसलें हैं उनमें भी 10% के लगभग आपका प्रोटीन होता है, तो ये उत्तर आ जाएगा, है ना। जितनी भी अनाज वाली फसलें उनमें 10% प्रोटीन होता है, तो आपका उत्तर ही आ जाएगा। जितनी भी दलहनी फसलें उनमें 60% तक कार्बोहाइड्रेट भी पाया जाता है। तो कभी आपसे प्रश्न पूछे कि चने में कार्बोहाइड्रेट होता है, तो उसका उत्तर भी आपको 60% लगाना है। और आगे चलते हैं। निम्नलिखित फसलों में से कौन मृदा में वायुमंडलीय नाइट्रोजन को बढ़ाती है? सीधे सीधे नाइट्रोजन फिक्सेशन की बात कर रहा है, मतलब उत्तर जो भी आएगा आपका वो आएगा दलहनी फसल, है ना। Which of the following crops help in fixing atmospheric nitrogen into soil? तो आपको यहाँ पे हमेशा लेग्यूमिनस क्रॉप ढूंढना है। मेज नहीं आएगी, चावल ये करती तो है पर फिर भी गन्ना, और इसका उत्तर उन्होंने दे दिया राजमा, है ना। पर अगर इसी प्रश्न को दूसरी तरह से पूछा जाए कि निम्न में से कौन सी दलहनी फसल नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं करती, तो उसका उत्तर भी आपको राजमा लगाना पड़ेगा, किडनी बीन, है ना। तो आपको ध्यान रखना है इसका भी राजमा, और अगर नहीं पूछे तो भी राजमा। हमको सही या गलत के चक्कर में नहीं पड़ना है, हमको तो बस ये देखना है सामने वाला पूछना क्या चाहता है। इसमें वो पूछना चाहता है कि आप इनमें से दलहनी फसलों को पहचानते हो? हाँ भैया पहचान लेंगे, राजमा, है ना। कभी पूछे कि निम्न में से कौन सी दलहनी फसल नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं करती है, तो भी राजमा। हमको नंबर से मार्क्स से मतलब है, है ना, हमको सही गलत से कोई लेना देना नहीं है। आगे चलते हैं। क्षारीय मृदा सुधार हेतु हम किसका प्रयोग करते हैं? तो जिप्सम का प्रयोग क्षारीय मृदाओं के सुधार के लिए किया जाता है, और ये 5 स्टार क्वेश्चन है। 5 स्टार का मतलब बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है ना। चूने का प्रयोग अम्लीय मृदाओं को सुधारने में किया जाता है, और नीचे के ये जो दोनों दिखाई दे रहे हैं ये तो उर्वरक है, है ना। आगे चलते हैं। ड्रिप सिंचाई के अंतर्गत अधिकतम क्षेत्र वाला या अधिकतम क्षेत्रफल वाला क्षेत्र है, maximum area under drip irrigation is in. तो जो आपकी हैंडबुक ऑफ एग्रीकल्चर है उसमें लिखा है कि सन 2005 के डाटा के हिसाब से जो इसका उत्तर महाराष्ट्र आना चाहिए, पर जो BHU वाले हैं चूँकि वो उत्तर प्रदेश को ज़्यादा प्रेम करते हैं, या हो सकता है कि अभी वर्तमान परिस्थितियां बदल गई हो, महाराष्ट्र की तुलना में उत्तर प्रदेश में ड्रिप का प्रयोग ज़्यादा किया जाने लगा हो, तो उन्होंने इसका उत्तर दिया था उत्तर प्रदेश, है ना। तो आपको ध्यान रखना है, इसका उत्तर आपको क्या लगाना है, उत्तर प्रदेश। आगे चलते हैं।
जल में सबसे जहरीला प्रदूषक है, तो आर्सेनिक जो है वो जल में सर्वाधिक जहरीला प्रदूषक है, है ना। सन 2016 में जब ये पेपर होने वाला था उसके एक महीने पहले एक स्टूडेंट था मेरा, वो आया, उसने मेरे से पूछा, बोले सर BHU के लिए कोई एक्स्ट्रा टिप्स आप मेरे को दे सकते हैं क्या? तो मैंने उससे कहा था कि बेटा आपका जो इकोलॉजी वाला पोर्शन है ना, जो आपका हम कहें कि ग्लोबल वार्मिंग या soil pollution, water pollution, air pollution, उससे रिलेटेड आपको प्रश्न सॉल्व करना है, कहीं से मिल जाए तो उसने पूछा था कि जैसे, तो मैंने उसको कह दिया था कि मान लो वो एक लाइन में पूछ ले आपका, है ना, कि which of the following is the most important या most harmful for the water pollution. तो most poisonous pollutant is arsenic. और ये ऐसा का ऐसा क्वेश्चन उसी साल आ गया था, तो इसको एक संयोग कहा जा सकता है, पर ये प्रश्न भी आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, नाबार्ड की स्थापना किस वर्ष हुई? तो 12 जुलाई 1982 को नाबार्ड की स्थापना हुई, प्रोफेसर शिवारमन कमेटी की सिफारिश पर, है ना, प्रोफेसर शिवारमन। तो प्रोफेसर शिवारमन कमेटी ने इसको रिकमेंड किया था कि आपको नाबार्ड की स्थापना करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। ह्यूमस का कार्बन और नाइट्रोजन का अनुपात होता है, the CN ratio of humus is 10:1। ये प्रश्न आपको सिर्फ याद रखना है ना, CN ratio जो ह्यूमस का है वो होता है 10:1। और आगे चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है, तो आप सब लोग जानते हैं सबसे ज़्यादा आसान और महत्वपूर्ण प्रश्न है आपका, यूरिया में 46% नाइट्रोजन होता है, है ना, सबको पता है, बहुत ही आसान प्रश्न। अगला, प्लांट प्रोटेक्शन क्वारंटाइन एवं स्टोरेज निदेशालय, the headquarter of directorate of plant protection and quarantine, है ना, ये कहाँ है? तो ये फरीदाबाद में स्थित है, याद करने का है, रिसर्च इंस्टीट्यूट है। और आगे चलते हैं, कपास लीफ कर्ल वायरस का वेक्टर कौन है? The vector of leaf curl virus of cotton is, तो ये होता है वैसे तो व्हाइट फ्लाई, हिंदी में इसको कहते हैं सफेद मक्खी, है ना, सफेद मक्खी, बेमेसिया टेबेकाई इसका जो है वो वैज्ञानिक नाम है। और ये बहुत सारे पौधों में, है ना, वायरस को पहुंचाती है, क्योंकि वायरस जो है वो खुद इन्फेक्शन नहीं कर सकता, उसको किसी न किसी वाहक की आवश्यकता पड़ती है, और उसी को अंग्रेजी में कहा जाता है वेक्टर। तो कपास का लीफ कर्ल जो है वो कौन ले जाता है? बेमेसिया टेबेकाई या सफेद मक्खी, है ना। चलिए आगे चलते हैं।
जैविक नियंत्रण हेतु अंडा परजीवी है, एग पेरिस्टोइड, है ना, ये परजीवी नहीं आता, इसकी जगह पे क्या सही शब्द है, परजीव्याभ, परजीव्याभ, है ना। तीन तरह के हम कहें कि प्राकृतिक शत्रु हो सकते हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म के। पहला आपका कहलाता परभक्षी, दूसरा आपका कहलाता परजीवी और तीसरा कहलाता परजीव्याभ, है ना। परभक्षी या प्रीडेटर वह जीव जो किसी दूसरे जीव को मारकर खा जाता है, है ना, उसका भक्षण कर लेता है, उसको हम कहेंगे परभक्षी। शिकारी जितने भी जीव होते हैं वो सब परभक्षी प्रकार के होते हैं, वो किसी जीव की हत्या करते हैं और फिर उसको भोजन के रूप में ग्रहण कर लेते हैं। दूसरा होता है परजीवी या पैरासाइट, है ना, तो यह किसी दूसरे जीव के ऊपर अपने भोजन के लिए निर्भर करता है, है ना। जैसे पिस्सू हुए या आप कहें कि मच्छर हुए, तो ये सब क्या है, परजीवी है। ये कि नहीं दूसरे जीवों से अपना भोजन ग्रहण करते हैं परंतु उनको मारते नहीं है, मतलब थोड़ा थोड़ा करके लेते हैं। तीसरा होता है परजीव्याभ या पेरिस्टोइड। तो ये एक प्रकार के परजीवी है जो धीरे धीरे करके और अपने होस्ट जिसके ऊपर वो निर्भर कर रहे हैं उसकी मृत्यु का कारण बनते हैं। मतलब ऐसे परजीवी जो भोजन ग्रहण करते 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 अपने होस्ट को मार ही डाले, उनको कहा जाता है परजीव्या, है ना। तो इस केस में आपका उत्तर आएगा ट्राइकोगामा स्पीशी। ये क्या है, एक परजीव्याभ, ये एक अंड परजीवी है ना, जो दूसरे कीटों के अंडों को खा जाता है। और आगे चलते हैं, चबाने और चाटने वाले मुखांग पाए जाते हैं, है ना। तो कीटों के मुखांग विशेष रूप से हम बात करें तो मुख्यतः 5 प्रकार के होते हैं ना। एक काटने चबाने वाले, एक चबाने और चाटने वाले, तो ये पाए जाते हैं मधुमक्खी में। एक होते हैं चुभाने और चूसने वाले, तो जितने भी रस चूसने वाले जैसे थ्रिप्स हुए, एफिड हुए, है ना, या व्हाइट फ्लाई हुई, इनमें सब में कैसे होते हैं, चुभाने और चूसने वाले, पियर्सिंग एंड सकिंग टाइप। जबकि तितली में, है ना, साइफन आकार के और घरेलू मक्खी में स्पॉन्ज प्रकार के। तो ये अलग अलग प्रकार के हम कहें मुख अंग या मुखांग। आगे चलते हैं, आधुनिक पादप रोग विज्ञान के जनक है, तो एंटोन डी बेरी को आधुनिक पादप रोग विज्ञान का जनक माना जाता है। भारत का पूछे कि भारत में कौन है, तो ईजे बटलर, है ना, ईजे बटलर को भारत में पादप रोग विज्ञान का जनक माना जाता है। आगे चलते हैं, बोर्डियक्स मिक्सचर है ना, या बोर्डो मिश्रण किसके द्वारा विकसित किया गया? तो इसकी पूरी कहानी हमने पिछले जो हमारी लाइव क्लास हुई थी जिसमें हमने सन 2018-19 के BHU paper solve कराए थे, तब मैंने सब बता दिया आपको बोर्डो मिश्रण के बारे में, है ना। तो आपने अगर वो वीडियो नहीं देखा तो उसको फिर से देख लें। आगे चलते हैं। बंगाल में अकाल का कारण था। अब देखो ये BHU का प्रश्न पूछने का एक बिल्कुल ही नया तरीका है जो 2016 में ही सामने आया है ना। सबको मालूम है कि धान में जो धान में जो पत्ती धब्बा रोग था, ब्राउन स्पॉट ऑफ राइस यहाँ लिखा हुआ भी है, उसके कारण धान की फसल खराब हो गई सन 1943 में, 1943, और इस कारण से अकाल पड़ा। तो अधिकतर बच्चों ने क्या किया कि गए और यहाँ जाके इस उत्तर को सही कर दिया। परंतु ये जो रोग है इसका कारक कौन है? हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी। तो ये भी तो कारण हुआ। और जब दो उत्तर सही थे, है ना, तो आपको देखना है तो इसका सबसे ज़्यादा सही उत्तर क्या आ जाएगा आपका? फोर्थ। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी ऐसा प्रश्न आए तो चारों ऑप्शन पढ़ना है, ये भी सही है, ये भी सही है, तो फिर उत्तर क्या हो जाएगा इसका? 1 और 2 दोनों, है ना। इस 2016 वाले पेपर में बहुत सारे प्रश्न इस प्रकार के थे। और आगे चलते हैं। पक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रिटिसाई गेहूं में किस रोग का कारण? तो हम सब जानते हैं कि ब्लैक रस्ट या काली रोली, जिसको स्टेम रस्ट भी कहा जाता है, तो इसका उत्तर भी क्या आ जाएगा? 1 और 2 दोनों। पर एक और प्रश्न होता है इससे संबंधित कि गेहूं में कौन सा रस्ट नहीं लगता, तो उसका उत्तर आता है व्हाइट रस्ट। व्हाइट रस्ट क्योंकि ये काय में लगता है? ये लगता है सरसों वर्गीय मस्टर्ड, है ना। गेहूं में कौन कौन सा लगता है आपका? ब्राउन रस्ट, ब्लैक रस्ट और येलो रस्ट, है ना। जिसमें से ब्लैक रस्ट को हम क्या कहते हैं? स्टेम रस्ट, येलो रस्ट को लीफ रस्ट और ब्राउन रस्ट को स्ट्राइप्ड रस्ट। चलिए और आगे चलते हैं। फ्यूजेरियम विल्ट कैसे कवक जीव के कारण होता है? Fusarium wilt occurs due to a fungal organism which is, तो it is a soil borne fungus. Fusarium जो है वो मृदा जनित कवक है जो हमेशा मृदा में पाई जाती है और 10 सेंटीमीटर से अधिक गहराई पे नहीं पाई जाती है ना। तो जो विल्ट या उकटा रोग है उसको पैदा करने वाली या उसका रोग कारक जो कवक होती है हमारी फ्यूजेरियम स्पीशीज, वो एक मृदा जनित कवक है। आगे चलते हैं।
अत्यधिक रेसिड्यू रिटेंशन हेतु कौन सा ड्रिल मशीन उपयुक्त है? Which drill machine is suitable for high residue retention. अब इस प्रश्न को हमने पहले कभी नहीं देखा और ना ही इस प्रकार के प्रश्न देखे, है ना, क्योंकि 12वीं के स्तर तक इस तरह की बातें हम नहीं करते। तो फिर इस प्रश्न को हम देखते हैं, पूछना क्या चाहता है। अत्यधिक रेसिड्यू रिटेंशन, है ना, हाई रेसिड्यू रिटेंशन। रेसिड्यू का मतलब तो फसल अवशेष और रिटेंशन का मतलब बनाए रखने के लिए। तो फसल अवशेषों को बनाए रखना यानी कि कहीं ना कहीं वो <coughs> ऐसे यंत्र की बात कर रहा है जो फसल अवशेषों को नुकसान पहुंचाए बिना बुआई करते, है ना। तो ये होता है हैप्पी टर्बो सीडर। मैं दिखा देता हूं आपको कैसा होता है। तो इस प्रकार का होता है ये हैप्पी सीडर, जो खेत में खड़े अवशेषों के बीच में भी बुआई का काम करवा सकता है ना। हैप्पी सीडर या हैप्पी टर्बो सीडर के नाम से जाना जाता है। आगे चलते हैं। प्राथमिक एवं द्वितीयक टिलेज हेतु कौन सा यंत्र उपयुक्त होता है? तो हम जानते हैं देसी हल का प्रयोग हम प्राथमिक एवं द्वितीयक दोनों में कर सकते हैं, परंतु BHU ने 2016 में इसका उत्तर दिया था रोटावेटर, है ना। तो अब आप पूछोगे कि सर क्या ये उत्तर गलत है? नहीं, हम ऐसा नहीं कह सकते, है ना, क्योंकि एक अवधारणा जो है टिलेज की या भूपरिष्करण की, वह कहती है कि बुआई या इससे पहले जो भी होगा वो सब प्राथमिक भूपरिष्करण, है ना। बुआई के बाद जो भी होगा वो द्वितीयक भूपरिष्करण। परंतु जो आधुनिक अवधारणा है भूपरिष्करण की, वो कहती है कि 15 सेंटीमीटर से कम प्राथमिक भूपरिष्करण या प्राइमरी टिलेज, और 15 सेंटीमीटर से अधिक गहराई पे, सॉरी 15 सेंटीमीटर से अधिक गहराई पे, है ना, अधिक अधिक लिख देता हूं यहाँ, अधिक गहराई पे प्राइमरी टिलेज और 15 सेंटीमीटर से कम गहराई पे जो होगा वो द्वितीयक भूपरिष्करण या सेकेंडरी टिलेज, है ना। तो अगर इस अवधारणा से देखा जाए तो रोटावेटर जो है वो ऊपर ऊपर चलता है, इसीलिए इसका उत्तर उन्होंने रोटावेटर दिया। आगे चलते हैं। संघनन से बचाव हेतु खेत में किस प्रकार के टायर का उपयोग किया जाता है, है ना। तो संघनन का मतलब क्या है कि जब ट्रैक्टर के टायर चलते हैं तो वो कुछ इस प्रकार की आकृति या आकार बनाते हैं खेत में, खास करके बीच वाले टायर में। और इससे क्या होता है कि उसके नीचे आने वाली जो मृदा है वो दब जाती है, है ना, कठोर हो जाती है। तो वही कृषि यंत्र जो ट्रैक्टर के पीछे चल रहा होता है उसको पहले से ज़्यादा ताकत लगाना पड़ती है, मतलब अपने वजन के कारण ही ज़्यादा ड्राफ्ट लगाना पड़ता है। तो इससे बचने के लिए क्या किया गया, टायरों को पतला कर दिया गया, संकुचित टायर या नैरो टायर। और ये कैसे दिखाई देते हैं, तो कुछ इस प्रकार से, है ना। इनका एक फ़ायदा क्या है कि <coughs> संकुचित टायर के साथ फसलों की कतारों के बीच में भी ट्रैक्टर को चलाया जा सकता है, सेकेंडरी टिलेज या इंटर कल्टीवेशन के लिए, है ना। तो हम कह सकते हैं उगी हुई फसलों में भी संकुचित टायरों के साथ आप ट्रैक्टर चला सकते हैं। टायर जो होते हैं वो पतले हो जाते हैं। आगे चलते हैं, शून्य टिल में किस प्रकार के टाइन्स का प्रयोग किया जाता है, ना। तो ये जीरो टिलर है ना, जीरो टिल फर्टी ड्रिल की बात कर रहा है। तो उसमें जो टाइन्स होते हैं, टाइन्स किनको बोलते हैं, किसी भी यंत्र में, है ना, इस प्रकार की जो आकृति होती है जो जमीन के अंदर जाती है उसको कहते हैं हम टाइन्स। और ये कैसे होते हैं, इन्वर्टेड टी ओपनर टाइप के। यहाँ पे देख लेते हैं हम, है ना, ये जीरो टिल ड्रिल है और इसमें यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है दो जगह इन्वर्टेड टी टाइप के जो फरोज ओपन करने का काम करते हैं, है ना। तो इसका उत्तर क्या आ जाएगा हमारा, इन्वर्टेड टी ओपनर। अच्छा, और आगे चलते हैं, सटीक बीज दर हेतु कौन सी मीटरिंग डिवाइस है, है ना। तो BHU ने इसका उत्तर दिया है इंक्लाइंड प्लेट टाइप। किस टाइप की? इंक्लाइंड प्लेट टाइप, जो बड़े बड़े बीजों जैसे मूंगफली हुआ, है ना, आपका काबुली चना हुआ, इस प्रकार के बीजों की बुआई के लिए प्रयोग किया जाता है। और आगे चलते हैं, ये यहाँ पे लिखा हुआ है, है ना, सीड कम फर्टिलाइजर ड्रिल का ये प्रश्न है। तो इंक्लाइंड प्लेट टाइप का जो मीटरिंग डिवाइस इसमें प्रयोग किया जाता है। मतलब कहीं ना कहीं उसी यंत्र से 2-3 प्रश्न पूछ लिए गए हैं। और ये पूरा पोर्शन जो है आपका एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग वाले पोर्शन में आता है, जिसमें आप, है ना, कंबाइनर हार्वेस्टर पढ़ते हैं, बहुत सारे सीड ड्रिल्स पढ़ते हैं, है ना, नेपसेक स्प्रेयर्स पढ़ते हैं। पर ये सब BSc AG वाला मटेरियल आपके 12th तक के लेवल में नहीं आता है। और आगे चलते हैं, कैसे पौधों में जल उपयोग दक्षता सर्वाधिक होती है। तो हम सब जानते हैं कि जो केम पौधे होते हैं ये सकुलेंट होते हैं और इनकी वाटर यूज एफिशिएंसी या जल उपयोग दक्षता जो है वो सबसे ज़्यादा होती है, है ना। तो दक्षता की बात करें तो सबसे पहले आ जाएगा आपका CAM plant, crassulacean acid metabolism, फिर आ जाएंगे आपके C4 plant, और सबसे कम दक्षता होती है C3 plant की। पर अगर जल के उपयोग की बात करें तो सबसे ज़्यादा पानी किसको चाहिए? C3 plants को। फिर उससे कम पानी किसको चाहिए? C4 plant. और सबसे कम पानी चाहिए केम प्लांट को, है ना।
तो ये उपयोग का क्रम है, या पानी जलमांग आवश्यकता का, और ये दक्षता या एफिशिएंसी का। आगे चलते हैं। डे न्यूट्रल पौधा कौन सा है? देखो फिर उसने प्रश्न घुमाया है ना। ए ऑप्शन सही है मक्का, बहुत बढ़िया। बी ऑप्शन बकव्हीट, ये भी बहुत बढ़िया, पर डी ऑप्शन में दे दिया 1 और 2 दोनों, तो सबसे ज़्यादा सही उत्तर क्या हो जाएगा? ये। धान की कुछ किस्में डे न्यूट्रल है, है ना। ये बहुत कंफ्यूजिंग मामला है कि धान की जैसे पद्मा और IR8 जो है वो डे न्यूट्रल वेराइटीज है, है ना। परंतु धान का पौधा कैसा है? तो धान का पौधा होता है short day, paddy is a short day plant, लघु दिवस, और उसकी दो किस्में जो है वो दिवस उदासीन है, पद्मा और IR8। तो उन्होंने इसको भी ऑप्शन में दिया ताकि आप कंफ्यूज हो जाए। आपको ध्यान रखना है धान जो है वो शॉर्ट डे प्लांट है, उसकी केवल कुछ किस्में दिवस उदासीन है। आगे चलते हैं। सदा हरित क्रांति शब्द किसने दिया? तो डॉक्टर MS Swaminathan ने सर्वहरित क्रांति का कंसेप्ट दिया है ना। इसका उत्तर क्या आ जाएगा आपका? Doctor MS Swaminathan. और आगे चलते हैं। BISA, Borlaug Institute of South Asia, है ना, फुल फॉर्म पूछ लिया डायरेक्ट, बीसा किससे संबंधित है? तो Borlaug Institute of South Asia, है ना। आगे चलते हैं। जनसंपर्क हेतु एक माध्यम है, है ना, मास कॉन्टैक्ट कम्युनिकेशन कितने लोगों के लिए? तो जब हम 30 से ज़्यादा लोगों से एक साथ कांटेक्ट करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, तो उसको कहते हैं मास कम्युनिकेशन। उसमें कम से कम कितने लोग होना चाहिए? 30 और इससे ज़्यादा, ज़्यादा तो कितने भी हो सकते हैं। अब देखो, एक होता है आपका पर्सनल इंटरव्यू, है ना, या टेलीफोन इंटरव्यू, तो उसमें आप एक ही व्यक्ति से संपर्क करते हैं, पर्सन टू पर्सन, है ना। कुछ होते हैं आपके सिंपोजियम, है ना, या मीटिंग या ग्रुप डिस्कशन, तो उसमें आप 1 से 30 तक लोगों से बातचीत करते हैं। जबकि मास कम्युनिकेशन है ना, जब भी आप कोई स्पीच देते हैं या टीवी, रेडियो, न्यूज़पेपर, तो ये सब मास कम्युनिकेशन के मीडियम है। तो मास कम्युनिकेशन कब कहेंगे? जब एक साथ 30 या इससे ज़्यादा लोगों से हम इंटरेक्ट करते हैं। चलिए इससे आगे चलते हैं। मैनेज कहाँ स्थित है? तो ये मैनेज पहले तो कैपिटल में पूछना था, है ना।
ये स्थित है हैदराबाद में, है ना। तो बीएससी के बाद, है ना, आप कर सकते हैं ABM, agri business management में मास्टर डिग्री, और उस ABM की डिग्री को करवाने वाला ये संस्थान है जो प्रतिवर्ष 100 छात्रों को पूरे राष्ट्रीय स्तर पर एक परीक्षा के माध्यम से चयन करता है, फिर ABM की डिग्री दिलवाता है, मैनेजमेंट इन एग्रीकल्चर। आगे चलते हैं। ट्रेनिंग एंड विजिट प्रणाली प्रथम बार किस राज्य में शुरू की गई थी, है ना? तो राजस्थान से शुरू की गई थी ट्रेनिंग एंड विजिट प्रणाली। और आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा उर्वरक कार्बनिक प्रकृति का? देखो उर्वरकों की या फर्टिलाइजर्स की अगर हम डेफिनेशन देखें, which one of the following fertilizer is organic in nature, है ना। तो फर्टिलाइजर या उर्वरकों की परिभाषा है कि कारखानों में तैयार किए गए वे अकार्बनिक रसायन जो पौधों को पोषक तत्व प्रदान करते हैं। तो उसकी डेफिनेशन में अकार्बनिक शब्द है, है ना। पर यूरिया और कैल्शियम साइनामाइड, यूरिया और कैल्शियम साइनामाइड दो ऐसे उर्वरक है जिनमें कार्बन होता है, है ना। यूरिया का फॉर्मूला क्या है? CONH2 NH2 CONH2, है ना, या इसको CONH2 twice भी लिख सकते हैं। तो इसमें चूंकि कार्बन होता है इसीलिए इसको ऑर्गेनिक नेचर का फर्टिलाइजर माना गया। तो ये दो एक्सेप्शन है, है ना। दुनिया के सारे ही जो उर्वरक है या फर्टिलाइजर्स हैं वो अकार्बनिक, परंतु यूरिया और कैल्शियम साइनामाइड जो है वो कार्बनिक प्रकृति का है। आगे चलते हैं। सल्फर की कमी के लक्षण सर्वप्रथम दिखाई देते हैं। तो पिछले वीडियो में भी मैंने आपको पूरा बता दिया कि शीर्ष कलिका पर कैल्शियम और बोरान, है ना, नई पत्तियों पर फेस्क्यूमन, है ना, आयरन, सल्फर, कॉपर, मैंगनीज, पुरानी पत्तियों पर NPK, MO, Mg, है ना, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, मोलिब्डेनम और मैग्नीशियम, और नई पुरानी दोनों पे एक साथ या बीच वाली पत्तियों पर जिंक। तो इसमें से उत्तर क्या आ जाएगा आपका? सल्फर की कमी के लक्षण सर्वप्रथम नई पत्तियों पर। ठीक है, तो इस तरीके से याद करेंगे, बहुत सारे प्रश्न आप हल कर सकते हैं। आगे चलते हैं। निम्न में से गहरी जड़ वाली फसल पद्धति का चयन करें। गहरी जड़ की बात कर रहा है, चावल, गेहूं, मक्का, गन्ना, कुसुम, कैस्टर, मूंगफली, तंबाकू, पपीता, प्याज, लहसुन, है ना। तो इसमें से गन्ना, कुसुम और कैस्टर, इन तीनों की जड़ें जो है वो तुलनात्मक दृष्टिकोण से ज़्यादा गहरी है, है ना। चलिए और आगे बात करते हैं।
टेलीविजन का प्रसारण किस वर्ष शुरू हुआ? तो टेलीविजन का प्रसारण भारत में शुरू हुआ 1965, है ना, दिल्ली दूरदर्शन के माध्यम से। और आगे चलते हैं, सामुदायिक विकास कार्यक्रम, तो ये रिपीट होने वाला प्रश्न है, हर 2-3 साल में रिपीट होता है, 1952 में। और इससे संबंधित सारी योजनाओं का वीडियो हमने पहले ही बना दिया है, 2 स्लाइड्स आपको दिखाई थी, उनमें सारे ही जितने भी कार्यक्रम थे वो थे। और आगे चलते हैं, भारत का पहला कृषि विश्वविद्यालय, तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं Govind Ballabh Pant University of Agriculture and Technology. इसके बारे में भी हमने डिस्कस पहले कर लिया है जब लाइव क्लास हमने ली थी उस समय। और आगे चलते हैं, गेहूं किस मौसम की फसल है? तो हर 12वीं पास बच्चा जानता है कि गेहूं जो वो रबी के मौसम में आती है ना, ठंड के समय में जो फसलें लगाई जाती है जिनके लिए कम तापमान की आवश्यकता पड़ती है वो सब रबी की फसलें कहलाती है। आगे चलते हैं, गेहूं में बेसिक गुणसूत्र संख्या, तो इस बारे में भी डिस्कशन हम लोग कर चुके हैं, है ना। गेहूं 3 प्रकार का होता है, डिप्लॉइड, टेट्राप्लॉइड और हेक्साप्लॉइड। डिप्लॉइड में 7 दूनी 14, है ना, टेट्राप्लॉइड में 28 और हेक्साप्लॉइड में 42 गुणसूत्र होते हैं। तो गेहूं की बेसिक गुणसूत्र संख्या या x बराबर होता है 7, तो इसका उत्तर आ जाएगा 7। और आगे चलते हैं, भारतीय हरित क्रांति के पिता है, तो डॉक्टर MS Swaminathan जो है वो भारत में हरित क्रांति के पिता कहे जाते हैं। इसके बारे में पूरी चर्चा हम लोग कर चुके हैं डिटेल में। अर्थशास्त्र के पिता है तो डॉक्टर एडम स्मिथ, है ना, और इन्होंने एक बुक लिखी थी वेल्थ ऑफ नेशंस, और इसके बाद से इनको फिर अर्थशास्त्र का पितामह या फादर ऑफ इकोनॉमिक्स कहा जाने लगा। और आगे चलते हैं, निम्न में से किस गेहूं के साथ मिश्रित फसल के रूप में उगाया जाता है? ये वही गेहूं प्लस सरसों की बात कर रहे हैं, है ना, मिश्रित फसल के रूप में गेहूं के साथ किसको उगाया जाता है? सरसों को। और आगे चलते हैं, निम्न में से कौन सी नकदी फसल नहीं है? नकदी फसलों के बारे में हमने पहले जब चर्चा की थी तो मैंने आपको बताया था कि हर वो फसल जिसको हार्वेस्टिंग के बाद, काटने के बाद तुरंत बेचा जा सकता है वो नकदी फसल है। तो इनमें से देख लेते हैं हम, गन्ना है, कपास है, मूंगफली है, तो कौन नहीं है? गेहूं। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका क्या आ जाएगा? गेहूं जो है वो एक नकदी फसल नहीं। कभी धान पूछ लेता है, कभी गेहूं पूछ लेता है। चलो आगे चलते हैं, भारत का कौन सा राज्य सर्वाधिक रबर उत्पादन करता है? तो केरल जो है वो भारत का 92% के समथिंग, है ना, रबर उत्पादन करता था 2013-14 में। अभी शायद ये आंकड़ा थोड़ा सा कम हो गया, दूसरे राज्यों में भी रबर का उत्पादन प्रारंभ हुआ। पर मैं आपको ऐसा एक 5 स्टार क्वेश्चन बताता हूँ जो अगर आया तो उसका उत्तर सिर्फ आप ही लगा पाएंगे। S2D2 का संबंध है और इसका उत्तर आता है रबर उत्पादन से, है ना। भारतीय रबर का नाम क्या है? Ficus elastica, ficus elastica.
और एक होता है ब्राजीलियन रबर, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है हेविया ब्राजीलिएंसिस। तो आपको याद रखना है, अगर ब्राजीलियंसिस है तो ब्राजीलियन रबर है और भारत का फाइकस इलास्टिका। और आगे चलते हैं, प्रयोगशाला से जमीन तक, लैब टू लैंड प्रोग्राम। तो ICAR की स्थापना के 50 वर्ष बाद, है ना, on the golden jubilee of ICAR, है ना, ICAR की स्थापना के 50 वर्ष बाद ये कार्यक्रम चलाया गया था, लैब टू लैंड प्रोग्राम। तो ICAR ने ही चलाया था, है ना, Indian Council of Agricultural Research, प्रयोगशाला से खेत तक कार्यक्रम। और आगे चलते हैं, जीवाणु भोजी क्या होता है? तो ये एक प्रकार के विषाणु होते हैं जो जीवाणुओं का भक्षण करते हैं और जिनकी बहुत अधिक मात्रा भारत की गंगा नदी में पाई जाती है, और इसीलिए कहते हैं कि गंगा जल कभी खराब नहीं होता है, है ना। तो एक प्रकार के विषाणु होते हैं जिनका सिर जो है वो एक टेट्राहेड्रल आकृति का होता है, फिर इनकी एक नेक होती है जिस पर DNA ऐसे कुंडलाकार लिपटा हुआ होता है, और फिर इनके ऐसे पैर होते हैं, है ना, और इनको कहा जाता है जीवाणु भोजी या बैक्टीरियोफेज। तो आपको ध्यान रखना है, है ना, सिर जो है इनका टेट्राहेड्रल होता है। तो इस प्रकार के होते हैं, किसी भी बैक्टीरियल सेल पे आके अपनी टांगे गड़ा देते हैं, है ना, उसके अंदर, और उससे उसके अंदर अपना DNA RNA छोड़ देते हैं। और ये सब बायो वाले सर आपको बहुत डिटेल में समझाएं। तो बैक्टीरियोफेज क्या है? एक प्रकार के विषाणु हैं जो जीवाणुओं का भक्षण करते हैं। तो इसका उत्तर क्या जाएगा? जीवाणु में संक्रामक विषाणु। आगे चलते हैं, निम्नलिखित उर्वरकों में से कौन सा उर्वरक विधिक मूल्य नियंत्रण, विधिक मूल्य नियंत्रण का मतलब जिसका मूल्य जो है वो सरकार डिसाइड करेगी, अंडर स्टैट्यूटरी प्राइस कंट्रोल, है ना। तो यूरिया चूंकि इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, भारतवर्ष में जितना भी उर्वरक प्रयोग किया जाता है उसका 75 से 80% जो है वो अकेले यूरिया का प्रयोग किया जाता है, और इसीलिए गवर्नमेंट ने इसके प्राइस पे पूरी तरह से कंट्रोल किया, है ना। और एक और प्रश्न आता है कि यूरिया पर सब्सिडी कब शुरू हुई? तो 1 नवंबर 1977 यूरिया पे सब्सिडी शुरू हुई। तो इसका उत्तर भी क्या आएगा? यूरिया। और इसका तारीख है ये सब्सिडी चालू करनी है ना। तो विधिक मूल्य नियंत्रण के अंतर्गत यूरिया आता है और इसीलिए 200-300 रुपये में मिल जाता है, क्योंकि सरकार ने इसकी प्राइस पे पूरा कंट्रोल कर लिया। आगे चलते हैं। निम्न में से कौन सा अनुवांशिक अभियांत्रिकी एक विधि है? तो पहले चारों उत्तर हम लोग देख लेते हैं। पीले फूलों वाले और पीले पौधों के समागम से हरे फूल वाले पौधों का निर्माण, ठीक है। मछली से पाई गई अनुवांशिकता की एक खास मूल भौतिक इकाई को जोड़कर किसी पौधे के गुणों का विकास करना। गामा किरणों के बीज संशोधन द्वारा किसी पौधे का विकास करना। ऊतक संवर्धन द्वारा किसी पौधे का विकास करना। तो यहाँ पर चार अलग अलग प्रकार के साइंस की डेफिनेशन लिखी है ना। ये हो जाएगा आपका प्लांट ब्रीडिंग इन जेनेटिक्स, ये हो जाएगा आपका आनुवांशिक अभियांत्रिकी या जेनेटिक इंजीनियरिंग, जिसमें किसी एक मूल भौतिक इकाई मतलब जीन की बात कर रहे हैं ना, मछली में पाई गई जो जेनेटिक मटेरियल है उसके अंदर एक जीन और जोड़ देंगे और किसी पौधे का विकास कर देंगे, है ना। सीधे सीधे क्या कह रहा है कि किसी मछली का एक जीन जो है वो किसी पौधे में डालकर उसके गुणों का विकास करना, तो यही तो जेनेटिक इंजीनियरिंग होता है, है ना। चलिए आगे चलते हैं। ये गामा किरणों से तो ये म्यूटेशन हो जाएगा, है ना, ये हो जाएगा आपका टिश्यू कल्चर। तो इन चारों में आपको बहुत ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। जहाँ भी जीन शब्द या क्या लिखा है मूल भौतिक इकाई, इसको जब भी किसी पौधे में डाल देंगे तो मतलब मछली का जीन प्लांट में ट्रांसफर करना, तो यही तो जैव अभियांत्रिकी या जेनेटिक इंजीनियरिंग कहलाता है, जिसको हम बायोटेक्नोलॉजी भी कहते हैं। आगे चलते हैं। <clears throat> BT कपास क्या होता है? तो बीटी कपास के बारे में बहुत डिटेल में हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं। यह एक कीट रोधक कपास है। क्या है? Insect resistant cotton. और आगे चलते हैं। नॉर्मन ई बोरलॉग को निम्न में से किस विषय हेतु नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया, है ना। तो समस्या आई थी कि जो नॉर्मन ई बोरलॉग थे वो एग्रीकल्चर के एक साइंटिस्ट थे, है ना, बेसिकली तो जेनेसिस्ट और प्लांट ब्रीडर थे। तो उन्होंने काम तो बहुत बड़ा करा, विश्व में ग्रीन रेवोल्यूशन, हरित क्रांति लेके आए, परंतु जब उनको नोबेल प्राइज़ देना डिसाइड किया गया तो पता चला कि नोबेल जो है वो चिकित्सा के क्षेत्र में मिलता है, रसायन के क्षेत्र में मिलता है, भौतिकी के क्षेत्र में मिलता है, साहित्य के क्षेत्र में मिलता है, है ना, और शांति और अमन के क्षेत्र में मिलता है, है ना। तो एक वैज्ञानिक थे सर अल्फ्रेड नोबेल, उन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया, जो बम होते हैं ना उनका। और फिर बाद में जब वो बहुत ज़्यादा फेमस हो गए, बहुत ज़्यादा रईस हो गए, तो उनको पता चला कि मैंने अच्छी चीज़ नहीं बनाई, तो उन्होंने अपनी सारी संपत्ति की वसीयत लिखवा दी कि इस संपत्ति का जितना भी ब्याज बनेगा प्रतिवर्ष उसका एक पुरस्कार दिया जाएगा इन विभिन्न क्षेत्रों में। तो कृषि में चूंकि नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जा सकता, और अल्फ्रेड नोबेल तो जिंदा भी नहीं थे उस समय, नहीं तो वो कहते हैं कि चलो इसमें भी दे दो। तो फिर क्या किया गया कि ऐसा माना गया कि इन्होंने इतना अनाज उत्पादन किया कि जो भोजन के लिए संघर्ष होने वाला था, युद्ध होने वाला था, वो टल गया, मतलब शांति की स्थापना की। और इनको अंततः 1970 में अमन और शांति के लिए, है ना, पीस के लिए नोबेल प्राइज दे दिया गया। एकमात्र कृषि वैज्ञानिक जिनको नोबेल पुरस्कार मिला वो है डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग। आगे चलते हैं। निम्न में से कौन दो जीवधारी एक साथ वास करते हुए लाइकेन नामक सहजीवी संरचना बनाते हैं? तो शैवाल और कवक। Which of the following two living organism symbiotically developed the together to form a lichen structure? तो it is the link between algae and fungi.